हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है ऐसे परमानेंट प्लांट के ऊपर है जो बेलनुमा होते हैं। अगर आपके पास ये प्लांट नहीं है तो इनको लगाने का जो सीज़न है, बरसात का सीज़न, गर्मी का सीज़न बहुत ही अच्छा रहता है, क्योंकि ये प्लांट जो है गर्मी के सीज़न में, बरसात के सीज़न में, सर्दियाँ आने तक जहाँ कई कई जो हैं पूरा साल भी फ्लावरिंग करते हैं। तो कौन से वो प्लांट हैं शेयर करूँगी इस वीडियो में, और क्या उनके नेम है, क्या उनके प्राइस नर्सरी पर रहते हैं, क्या इनकी ग्रोइंग कंडीशन होती है, कितनी धूप इनको चाहिए, कितना बड़ा गमला चाहिए, सभी बातें मैं मैं इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहला प्लांट है देखिए अपराजिता। अपराजिता एक बहुत ही जो है खूबसूरत फूलों वाला प्लांट होता है, जिसमें आपको कलर भी और मिल जाते हैं, सिंगल डबल पेटल वाले फ्लावर प्लांट भी मिलते हैं। देखिए इस तरीके से ये मेरे पास नीले रंग का है, जो ब्लू कलर जिसको बोलते हैं, और ये डबल पेटल का है। और मैं इसको ज़मीन में भी लगाती हूँ, जो जिसको मैं रस्सी का सहारा लगा के बेलनुमा भी बनाती हूँ। और ये जो प्लांट मेरा लगा हुआ है सेवन लीटर की बकेट में लगा हुआ है, और इसकी मैं लगातार कटिंग प्रूनिंग करती हूँ और एक बुशी प्लांट के रूप में भी ग्रो करती हूँ। और देखिए इसमें कितने अच्छे से ढेरों फूल खिले हुए हैं। इसको आप ज़्यादा धूप में मत रखिए, सिर्फ तीन दो तीन घंटे की या ज़्यादा से ज़्यादा चार घंटे की धूप में रखिए और इसके वेल ड्रेन मिट्टी में लगाइए, अच्छे से खाद दीजिए। और जो है इसके गमले की मिट्टी सूखनी नहीं चाहिए, हमेशा उसमें मॉइस्चर बना रहना चाहिए। और फिर देखिए इस तरीके से प्लांट एक साथ ढेरों फूल देता है। बहुत ही अच्छा ये फ्लावरिंग प्लांट है, परमानेंट है और इसको घर में लगाना शुभ भी माना जाता है। सीड से भी ग्रो हो जाता है, नर्सरी से लेने जाएंगे तीस चालीस से लेके पचास रुपये तक, जा कभी कभी उससे थोड़ा सा महंगा भी मिल सकता है। जैसे मैं जम्मू से हूँ तो मुझे ये हंड्रेड रुपीज़ का मिला था जब मैं इसको लिया था चार पाँच साल पहले। तो सेकंड जो है ट्रम्पेट वाइन है, ये भी एक बहुत ही खूबसूरत सी वाइन होती है जो बहुत ही कम केयर में चलती है। अगर आप इसको ज़मीन में लगाते हैं, गमले में भी चल जाती है। थोड़ा सा गमले का साइज़ जो है बारह चौदह इंच का लीजिए और फिर इसको चार पाँच घंटे की धूप में रखिए और रस्सी का सहारा लगा के आप इसको गमले में भी ग्रो कर सकते हैं। ज़मीन में लगाएंगे तो फिर इसकी कोई केयर नहीं करनी पड़ती है। गमले में लगाएंगे तो थोड़ी बहुत जो है वेल ड्रेन मिट्टी में लगाइए, चार पाँच घंटे की धूप में रखिए और जब ज़रूरत हो तो पानी भी दीजिए, टाइम टू टाइम फर्टिलाइज़र दीजिए। तो ये प्लांट ढेरों फूल देता है और पूरी गर्मियाँ सर्दियाँ आने तक इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। परमानेंट प्लांट है, पूरा साल बना रहता है। मेरा ये प्लांट मेरे पास कम से कम भी पंद्रह बीस सालों से होगा और ये ज़मीन में लगा हुआ है और हर साल इसी तरीके से ढेरों फूल ये देता है। सर्दी में थोड़ा सा डोरमेंसी में रहता है, पत्ते वगैरह इसके झड़ जाते हैं। जैसे ही मार्च आता है, फरवरी मार्च आता है, तो फिर से इसमें न्यू पत्ते आने लगते हैं और अप्रैल से इसकी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है, वो चलती है नवंबर तक। तो इसी तरीके से हर साल ये प्लांट फ्लावरिंग करता है। नर्सरी से ले, लेने जाएंगे तो सत्तर अस्सी से लेकर सौ रुपये तक मिल जाएगा।
मैंने वैसे ये ख़रीदा नहीं है, मैं अपने पुराने घर से इसको लाई थी। तो देखिए इसी तरीके से प्लांट फ्लावरिंग करता रहता है। तो तीसरा जो प्लांट है जो आपको सत्तर अस्सी रुपये का मिल जाएगा और ये सेमी वाइन टाइप होती है। ये देखिए इस तरीके से काफ़ी लंबी लंबी इसकी ब्रांचेस हो जाती हैं और फूल इसके इतनी खूबसूरत होते हैं और बड़ी बड़ी साइज़ की कलियाँ होती हैं और जैसे ही बरसात होती है तो इसमें देखिए इतने अच्छे से ग्रोथ होती है और इस तरीके से बड़े बड़े साइज़ के ढेरों फूल खिलते हैं। इसको आप गमले में भी लगा सकते हैं, थोड़ा सा कटिंग प्रूनिंग करके एक बुशी लुक भी दे सकते हैं। मेरा ये प्लांट ज़मीन में लगा हुआ है। तो इसको अलमंडा बोलते हैं। अलमंडा एक बुश टाइप भी आता है, पीले रंग वाला। इसमें रंग आपको और भी मिल जाते हैं, तो इसको भी आप लगा सकते हैं। ये भी परमानेंट होता है। आ, मैंने देखिए ये प्लांट एक दो साल पहले ज़मीन में लगाया था, तो देखिए अभी ये काफ़ी फैला हुआ है। तो काफ़ी दिनों से इसमें फ्लावरिंग हो रही है, कम से कम दो महीने से फ्लावरिंग हो रही है। तो इसकी फ्लावरिंग अभी चलती रहेगी सर्दियाँ आने तक। और देखिए इस तरीके से इसमें मैरून कलर के फूल आते हैं। तो अगर ज़मीन में ज़मीन में लगाते हैं तो कोई केयर नहीं है, गमले में लगाएंगे तो वही है, पानी का ध्यान रखना पड़ेगा, वेल ड्रेन मिट्टी में लगाना पड़ेगा। थोड़े से बारह चौदह इंच के गमले में लगाइए तो और टाइम टू टाइम खाद दीजिए, तो इस तरीके से ढेरों फूल आप इससे ले सकते हैं। तो अलमंडा भी एक बहुत ही खूबसूरत सी बाइन वाला प्लांट है। अगर आपको अच्छा लगता है तो इसको भी आप लगा सकते हैं। परमानेंट है, एक बार ही लगाना होता है, तो हर साल इससे फूल ले सकते हैं आप। तो तीसरा जो बाइन वाला प्लांट है, जहाँ बेलनुमा जो प्लांट है, जिसको आप अपने घर में ढेर सारे फूलों के लिए ऐड कर सकते हैं, तो वो मधुमालती है। तो मधुमालती में देखिए इस तरीके से ढेरों फूल दो तीन कलर के खिलते हैं। पहले वाइट होता है, फिर थोड़ा सा पिंकिश होता है और लास्ट में रेड होता है फूल। और इस तरीके से देखिए तीन कलर के फूल इसमें खिलते हैं। एक ही फूल है जो अपने कलर चेंज करता है। तो अगर आपके पास ये नहीं है तो इस समय ले सकते हैं, सत्तर अस्सी से लेके सौ रुपये तक मिल जाएगा। इसमें आपको एक गमले वाली टाइप भी मिल जाती है, जो बुशी प्लांट के रूप में आप उसको ग्रो कर सकते हैं। वो स्पेशल गमले के लिए ही होती है, गमले में ग्रो कर जाती है। फूल उसके भी एक जैसे इसी तरह के होते हैं। इसके फूलों में थोड़ी थोड़ी खुशबू भी होती है। और ये जो प्लांट है मार्च से लेके दिसंबर तक इसमें फूल आते रहते हैं। और इस तरीके से देखिए गुच्छों में ढेरों फूल आते हैं और पूरी आपको आपकी दीवार होगी उसको सजा देते हैं ढेर सारे फूलों से। तो अगर आपके पास ये प्लांट नहीं है तो इस समय ले सकते हैं इसको और अपने घर में लगा सकते हैं। कटिंग से भी ये लग जाता है आसानी से। तो बोगनविलिया भी जो है इसको भी आप गमले में भी लगा सकते हैं। अगर ज़मीन में लगाते हैं, अगर आप इसकी कटिंग प्रूनिंग नहीं करते हैं तो ये भी एक बेल की तरह बढ़ जाता है और काफ़ी लंबी लंबी इसकी ब्रांचेस हो जाती हैं। तो इसको आप पूरे दिन की धूप में रखिए, इसको पूरे दिन की धूप चाहिए होती है। अगर गमले में लगाते हैं आप तो वेल ड्रेन मिट्टी में लगाना है। गमला आप आठ दस इंच का भी ले सकते हैं, अच्छे से चलते रहते हैं। कलर इसमें आपको बहुत सारे मिल जाते हैं।
प्राइस जो है अलग अलग जगह का अलग अलग होता है। जैसे मैं जम्मू से हूँ तो ये सौ डेढ़ सौ का ही मिलता है हमारे यहाँ। तो देखिए मेरे पास भी इसके चार पांच कलर हैं और बरसात के सीज़न में क्योंकि पानी ज़्यादा बरसता है तो धूप कम होती है तो इसमें बरसात में फूल थोड़े से कम आते हैं, मगर फिर भी आते रहते हैं। जैसे जैसे इसको अच्छी धूप मिलेगी उतने अच्छे ये प्लांट जो है साल भर फ्लावरिंग करता रहता है। इसकी फ्लावरिंग सर्दी में भी आती रहती है जब जब इसको धूप मिलती है। इसको भी जब गमले में आप लगाते हैं तो वेल ड्रेन मिट्टी में लगाइए जिसमें पानी नहीं रुके। टाइम टू टाइम कोई भी खाद देते रहिए इसको, तो ये प्लांट जो है आपको फ्लावरिंग देता रहेगा। अगर आपके प्लांट में फूल नहीं आ रहे हैं तो फिर इसको आप पानी कम दीजिए, तो फिर देखिए ये प्लांट आपको इस तरीके से ढेरों फूल देता रहेगा बोगनविलिया का प्लांट। तो देखिए ये है गार्लिक वाइन। गार्लिक वाइन का भी मैंने प्लांट लगाया हुआ है, मगर अभी उसमें फूल नहीं आ रहे हैं। तो मैं आज आपको अपना प्लांट भी दिखाऊंगी इसकी, उसको भी मैंने जो है ज़मीन में लगाया हुआ है और रस्सी का सहारा लगा के अभी मैं उसको देखिए छत के ऊपर चढ़ा रही हूँ। और कुछ दिनों में ही ये इसकी जो बेल है छत तक पहुँच जाएगी और इसका जो फ्लावरिंग जो सीज़न है, जैसे ही बरसात कम होगी या सर्दी थोड़ी थोड़ी आने लगी कि तब इसमें जो फूल आते हैं। ये देखिए मैंने लगाया हुआ है, ये मैंने इसी सीज़न लगाया है, तो इसकी जो ग्रोथ है वो हो रही है अभी। अभी मैंने इसको देखिए रस्सी का सहारा लगा के मैं इसको छत तक पहुंचाऊंगी। फिर इसमें बहुत ही अच्छी देखिए इस तरीके से इसमें बहुत ही प्यारे से पर्पल या पिंकिश कलर के फूल खिलते हैं, जिन इसमें जो है बहुत ही अच्छी गार्लिक या जो लहसुन होता है उसी तरह की खुशबू होती है इसके फूलों में और इसके पत्तों में भी। और ये भी प्लांट आपको सौ रुपये तक नर्सरी से मिल जाएगा। मैंने भी इसको जो है अप्रैल में ही मैं अपने गार्डन में ऐड किया था, तो अभी इसमें फूल नहीं आए हैं। अभी आने वाले सीज़न में इसका फ्लावरिंग का सीज़न है। तो देखिए लास्ट में मैं दिखा रही हूँ आपको राखी बेल, या इसको कृष्ण कमल भी बोलते हैं। इसमें भी आपको देखिए जैसे ये नीला रंग है तो इसमें आपको कलर और भी मिल जाते हैं, जैसे वाइट है जहाँ पिंकिश रेड कलर भी इसमें मिलते हैं। तो ये भी प्लांट है, जब मैंने इसको लिया था दो तीन साल पहले तो ये मुझे सत्तर रुपये का मिला था। तो इसको भी आप गमले में भी लगा सकते हैं और ज़मीन में भी लगा सकते हैं, दोनों जगह ये अच्छे से फ्लावरिंग करता है। परमानेंट होता है ये भी, एक बार लगाएंगे तो कई सालों तक आपके पास बना रहेगा। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ प्लांट। इस तरह के और भी बहुत सारे बेलनुमा प्लांट होते हैं जो परमानेंट होते हैं और उनको आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। वो मैं आपसे कभी नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।